नमस्कार दोस्तों, मैं जीत आप सबका Unacademy वेलकम करता हूं। कैसे हैं आप लोग और कैसी चली आपकी तैयारी? स्वागत है सभी छोटे भाइयों का, छोटी बहनों का। आई होप कि आप सब बढ़िया होंगे और बढ़िया से पढ़ाई कर रहे होंगे। सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। <clears throat> सभी लोग जल्दी से आ जाएं। नमस्कार। चलिए, जैसा कि आप सभी को पता है कि Unacademy में आप सभी लोग इस समय देख पा रहे होंगे कि 20% डिस्काउंट का ऑफर चल रहा है। इस डिस्काउंट के ऑफर का लाभ लेने के लिए आपको एक कोड फिल करना होता है जी टेन, तो आपको सिक्स मंथ की स्टेबिलिटी मिलेगी। तो याद रखिए इस डिस्काउंट कोड को अप्लाई करना ना भूलें। जी टेन कोड अप्लाई करें और आप ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट का जो ऑफर है उसका लाभ लें। दूसरी बात कि आपको जो डिस्काउंट कोड है अप्लाई करते समय कहीं पर भी, चाहे यूपीएससी हो, बैंक हो, रेलवे हो, आईआईटी हो, नीट हो, कैट हो, हर जगह जी टेन कोड जो है अप्लाई करना है। ऑल रैंकर जो बैच है ssc cgl 2023 के लिए ये बहुत ही खास बैच है। आप इस बैच को एनरोल करने वाले हैं तो जी टेन कोड अप्लाई करके Unacademy के साथ जुड़ें। वहीं पर दूसरा बैच है जो आपकी तैयारी को आसान बनाएगा, Lakshya बैच। आप इस बैच को एनरोल करने वाले हैं तो आप इस बैच में भी 20% डिस्काउंट का लाभ प्राप्त करेंगे यदि आप जी टेन कोड अप्लाई करेंगे। वहीं सिलेक्शन का संकल्प बैच यदि आप अप्लाई करते हैं तो इसके लिए भी आपको जी टेन कोड ही अप्लाई करना है। तो इन सभी बैचों के लिए आपको G ten discount code apply करके Unacademy के साथ जुड़ना है और अपनी तैयारी को बेहद आसान करना है। <clears throat> नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं मेरा नाम Jitendra Kumar है। मैं आपके जीएस का एजुकेटर हूं। Unacademy प्लस में जीएस की संपूर्ण तैयारी को आसान करता हूं और आप सभी लोग मेरे साथ जुड़ करके जीएस के हर एक टॉपिक को जो है कवर कर सकते हैं। बहुत बहुत स्वागत है। और आप सभी लोगों को पता है मैं डेली नाइन पीएम पर मॉक कराता हूं। किसी कारण से आज वो मॉक जो है नहीं हो पाया, तो आज हम अपना यहाँ पर यूट्यूब में उसी मॉक को करेंगे। तो ये मेरा नाम है, ये मेरा रेफरल कोड है। Unacademy में 20% डिस्काउंट के लिए आपको जी टेन कोड जो है अप्लाई करना है। Unacademy में आपको हिस्ट्री में तीनों part, ancient history, medieval history, modern history, geography में Indian and world geography, Indian polity, Indian economy, physics, chemistry, biology, current affair व स्टैटिक gk कवर करता हूं। तो आप सभी लोग मेरे साथ जुड़ करके अपनी जीएस की तैयारी को, GS general study, general knowledge और करंट अफेयर की तैयारी को बेहद आसान और मजबूत बना सकते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। ठीक है, सभी लोग क्लास में कंटिन्यू बने रहेंगे। ठीक है, session को एक बार शेयर जरूर कर दें ताकि आपके अन्य दोस्त जो नाइन पीएम के मॉक में उपस्थित नहीं हो पाए थे वो यहाँ पर रहें। डेली मेरी Unacademy स्पेशल क्लास होती है नाइन पीएम पर। यहाँ पर मैं यूट्यूब में भी डेली आपको session प्रोवाइड करता हूँ। तो वेयर वाज द, यदि आपसे कहा कृषि दर्शन एक्सपो, कृषि दर्शन एक्सपो जो है 2023 फरवरी के महीने पर कहां पर आयोजित हुआ? राइट आंसर दें कमेंट बॉक्स में, फटाफट आंसर दें। वेरी गुड स्वाति।
कृषि दर्शन उत्सव, राइट आंसर दें सभी छोटे भाई, गलत आंसर कर रहे हैं आप लोग, ये याद रखना हिसार में आयोजित हुआ है, हिसार में आयोजित हुआ है। अभी हाल ही में फरवरी 2023 में daily current affair में कृषि दर्शन एक एक्सपो का आयोजन किया गया है, तो आपको याद रखना है यहाँ पर। यदि आपसे कहा जाए अभी हाल ही में भारत में जो है एक बीज को लेकर के एक एक्सपो हुआ था, वो कहां पर हुआ था? ग्वालियर में हुआ था। तो कृषि दर्शन उत्सव जो है, यदि आपसे कहा एक्सपो जो है एक मेले का आयोजन कहां पर किया गया, तो हिसार में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, Which of the following region was the famous for copper during the Indus Valley Civilization? Indus Valley Civilization के दौरान जो है कॉपर उत्पादन के लिए इनमें से कौन सा क्षेत्र जो है जो महत्वपूर्ण रहा है? राइट आंसर दें, राइट आंसर दें। बहुत ही प्यारा सवाल है, आप सभी लोगों को पता है ये क्लास आपकी यूट्यूब पे लाइव है और आप सभी लोग इस session को जरूर शेयर कर दें। राइट आंसर दें, session को एक बार जरूर शेयर कर दें ताकि आपके अन्य दोस्त भी, आपके जो मित्र हैं वो भी क्लास में उपस्थित हो सकें। ये 9 पीएम वाली क्लास का ही यहाँ पर जो है आपको मैंने बताया था 10 बजे क्लास होगी, तो बिल्कुल सही सवाल आप लोग यहाँ पर कर रहे हैं। राजस्थान जो है खेतड़ी जो है फेमस रहा है, और चाहे वो इंडस वैली सिविलाइजेशन में हो या उसके पहले की बात हो या अभी की भी बात हो, भारत में सर्वाधिक कॉपर का उत्पादन जो है राजस्थान ही करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, तो कंफ्यूज नहीं होना है। Who are the ruler of India when the East India Company established? यदि आपसे कहा जाए ईस्ट इंडिया कंपनी जब 1600 में बनाई गई थी, 1600 ईस्वी में, उस समय भारत में कौन मुगल बादशाह है रूल कर रहे थे? राइट आंसर दें। भारत में कौन मुगल बादशाह है जो है रूल कर रहे थे? राइट आंसर दें। session को शेयर जरूर कर दें छोटे भाइयों, ताकि सभी लोगों को पता चल जाए कि आज 9 पीएम का session जो है हमारा यूट्यूब में हो रहा है। वेरी गुड। यदि आपसे छोटे भाई यहाँ पर पूछा जाता है तो इसका राइट आंसर क्या करेंगे? अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत का शासक कौन था? तो आपको बताना बादशाह अकबर था। 1556 से लेकर के 1600 यदि आपसे पूछा जाए 5 तक जो है यही जो है गद्दी में रहे। तो जब ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई गई थी भारत के व्यापार के लिए, और महारानी यदि आपसे कहा जाए ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ फर्स्ट ने जो है इस कंपनी को जो है ये अनुमति दी थी कि आप ईस्ट इंडिया की तरफ व्यापार कर सकते हैं। उस समय मुगल बादशाह जो है अकबर जो है भारत में रूल कर रहे थे। तो ये सवाल भी आपके लिए महत्वपूर्ण पूछा जाता है। Next question, which country host first, पहली बार जो है I two U two summit जो है, जो वाइस मिनिस्ट्रियल समिट हो रही है उसको होस्ट कर रहा है। आई टू यू टू का मतलब यहां पर क्या है? तो आई टू का मतलब है इंडिया और इजराइल, इंडिया और इजराइल दो आई हो गई यहां पर। यू का मतलब यहां पर है यूएसए और यूएई, I to you to, तो I two U two summit जो है यदि आपसे कहा इसकी पहली वाइस मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस जो है कहां पर हो रही है? राइट आंसर दें। सभी लोग सेशन को जरूर शेयर कर दें ताकि आपके अन्य दोस्त भी क्लास में उपस्थित हो सकें। बहुत ही सिंपल सवाल है, बहुत ही प्यारा सवाल है। आई टू you to को लेकर के अभी हाल ही में जो सबमिट हुई है वो कहां पर हो रही है? पहली बार तो आप बोलना यूएई में हो रही है। ये जो है वाइस मिनिस्टर्स को लेकर के जो कॉन्फ्रेंस है वो कहां पर हो रही है मीटिंग, तो आप बोलना ये यूएई में आयोजित हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, अगला सवाल, I two U two summit में कौन कौन से देश आते हैं? तो मैंने कहा इंडिया, इजराइल, यूएसए और यूएई आता है, यूनाइटेड अरब अमीरात, और यहीं पर अबू धाबी में इस सम्मेलन का आयोजन जो है किया जा रहा है। Next question, which state become the first state to use robotic, यदि आपसे कहा स्केवेंजर टू क्लीन, यदि आपसे कहा जाए मैन होल, ठीक है, मैन होल की सफाई के लिए जो नाले सीवर्स होते हैं उनकी सफाई के लिए जो है रोबोटिक्स से मैला ढोने वाला पहला जो है राज्य कौन सा बन गया है कि वहां पर मानो ना जाकर के रोबोटिक्स से जो है मैला साफ किया जाएगा। तो राइट आंसर दें, सिंपल और बेहतरीन सवाल। अच्छा, शेयर करने पर लोग ब्लॉक कर देते हैं, अजीब लोग हैं। मेन होल की सफाई के लिए रोबोटिक्स मैला ढोने वाला पहला राज्य कौन सा है? राइट आंसर दें, मत शेयर करिएगा, आप बस शांति से पढ़ाई करिए, आप समय पर क्लास में उपस्थित होइए। बहुत ही प्यारा सवाल है। तो ये भारत का राज्य जो है केरल ने जो है इस प्रकार का इनिशिएटिव शुरू किया है और ये काफी अच्छा प्रयास है केरल राज्य। केरल राज्य के सीएम कौन है? तो आप बोलना पिनरई विजयन साहब हैं। पिनरई विजयन साहब जो है यहाँ के सीएम है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। केरल राज्य में ही आपने देखा है भारत का पहला हार्ट फेलियर को लेकर के जो है एक इंस्टीट्यूट ओपन किया गया था। केरल ही भारत का वह राज्य है जहां पर लेबर मूवमेंट म्यूजियम भी सेटअप किया गया था। केरल ही भारत का वह राज्य है जहां पर पहला जेंडर पार्क जो है स्टैब्लिश किया गया था। तो कुछ महत्वपूर्ण है, भारत का पहला digital park, drone forensic lab भी केरल में ही भारत की पहली बनाई गई थी। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला सवाल, जी ट्वेंटी फाइनेंशियल मिनिस्टर की अभी हाल ही में कॉन्फ्रेंस हो रही है, राइट आंसर देना। मतलब फाइनेंस मिनिस्टर जा रहे हैं सभी जी ट्वेंटी कंट्री के, प्लस सभी सेंट्रल बैंक के, जो सभी देशों की सेंट्रल बैंक हैं उनके गवर्नर्स भी उपस्थित हो रहे हैं। तो राइट आंसर दीजिए। पहला स्टेटमेंट कहता है this meeting was held in Mumbai between 19 to 22 February, ठीक है। दी मीटिंग वाज चेयर्ड प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और इस मीटिंग की अध्यक्षता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। इस प्रकार के सवाल भी आपकी परीक्षाओं में पूछने जाने की संभावना है। तो राइट आंसर करें कि इस प्रश्न का सवाल ओनली वन सही है या ओनली टू सही है या एक और दोनों दोनों सही है या एक और दोनों दो दोनों ही उपर्युक्त में कोई सही नहीं है। सही आंसर का चुनाव करें।
आपको लगता है कॉमन आंसर होगा? बिल्कुल नहीं। जब फाइनेंशियल मिनिस्टर की मीटिंग हो रही है तो यहाँ पर आपको याद रखना चेयर कौन करेंगे? हमारी minister of finance Nirmala Sitharaman करेंगी। पहला तो ये भी गलत है। दूसरा, यदि आपसे कहा कहां पर हो रहा है तो बेंगलोर में हो रहा है। फाइनेंस मिनिस्टर को लेकर के जी ट्वेंटी की समिट जो है ना कि मुंबई बकली बल्कि बेंगलोर कर्नाटक में जो है आयोजित हो रही है। तो पहला भी गलत है और दूसरा भी गलत है। तो उपर्युक्त में दोनों ही क्वेश्चंस जो है गलत हैं। इस प्रकार के सवाल सीजीएल में आपके पूछे जाने की संभावनाएं हैं इस बार के मेंस एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल पे चलते हैं। How many member country are currently included in World Bank? World Bank आप सभी लोग जानते हैं, ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस के बाद वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ बनाई गई, दोनों जो है ट्विन सिस्टर कही जाती हैं। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर जो है वाशिंगटन डीसी में पड़ता है, वाशिंगटन डीसी। अब सवाल यहां पर है कि इसके हेड जो है वो कौन है वर्ल्ड बैंक के, तो उनका नाम है डेविड मॉलपास। इनका नाम भी याद रखिएगा, ये सवाल भी आपकी परीक्षा में पूछा गया है, डेविड मॉलपास। अब सवाल यहां पर है कि वर्ल्ड बैंक में कितने मेंबर कंट्री जो है हैं, राइट आंसर दें। गलत आंसर कर रहे हैं आप लोग, देखो ये 189 कंट्री हैं। मैंने इस क्वेश्चन को इसलिए पूछा छोटे भाइयों, वर्ल्ड बैंक में जो मेंबर कंट्री है उनकी संख्या 189 है। वहीं पर यदि ये सवाल आपसे मैं पूछता कि आईएमएफ में वर्ल्ड आईएमएफ में मेंबर कंट्री कितने हैं, तो ये आपको 190 जो है बताना होता है। ठीक है, याद रखना, क्योंकि इसमें जो है नए देश के रूप में जो है एंडोरा भी शामिल हो चुका है। तो ये दो पॉइंट जो है आपको याद रखने हैं। आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक दोनों को जुड़वा बहनें कहा जाता है, लेकिन जो सदस्य देशों की संख्या है वर्ल्ड बैंक में एक कम है, आईएमएफ में एक ज्यादा है। एंडोरा जो है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का जो है नया मेंबर बना है, तो ये सवाल भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल यहां पर, अगला सवाल यहां पर, which of the following has build by Akbar? आप बताइए इनमें से कौन सी इमारत जो है जिसका निर्माण अकबर ने किया था? राइट आंसर देना। ताजमहल जो है ये किसने बनाया था? तो आप लोग जानते हैं शाहजहां। अगर मुमताज होते तो शाहजहां। कुतुब मीनार का निर्माण जो है कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू किया था। आपने गुरु कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की याद में कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद भी बनाई थी। अलाई दरवाजा यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी बनाता है। जामा मस्जिद का निर्माण जो है कौन करता है? तो लाल किला हो या जामा मस्जिद, अपने समय में यदि आपसे कहा जाए मुगलों में स्थापत्य कला का स्वर्ण युग जो है वह शाहजहां का काल कहलाता है। तो बुलंद दरवाजा जो है कहां पर बनाया था, यह सवाल भी बताइए। आप बोलना फतेहपुर सीकरी में बनवाया था, फतेहपुर सीकरी। और ये फतेहपुर सीकरी जो है यहां पर बुलंद दरवाजे का निर्माण कब कराया था? जब अकबर ने जो है समुद्र को छू लिया था, मतलब गुजरात अभियान में जो है विजय हासिल कर ली थी वहां के राजा बाज बहादुर, ठीक है, उनको हरा करके। तो बुलंद दरवाजा जो है यहां पर इन्होंने बनवाया हुआ था। अगला सवाल यहां पर, which one of the following is correct which reference to Bhimbetka painting? Bhimbetka painting के बारे में इनमें से कौन सा एक कथन सही है? बाकी सभी गलत हैं, तो आप सही चुनाव करिए, राइट आंसर दीजिए। आज ये क्लास 9 बजे नहीं हो पाई थी तो हमने 10 बजे उसी क्लास का यूट्यूब में मॉक जो है कर लिया है। वेरी गुड, राइट आंसर दें।
करण बाबू कह रहे हैं कि मजा नहीं आता यूट्यूब में और आप Unacademy में ही क्लास दिया करें। निश्चित तौर पे Unacademy के प्लेटफॉर्म में आपको पोल करने का मौका मिलता है और वहां पर इसी क्लास में एक हज़ार स्टूडेंट थे कल, ठीक है, लेकिन यहाँ पर उतनी संख्या में स्टूडेंट नहीं आते हैं। वहां पर वन थाउजेंड स्टूडेंट आ जाते हैं, यहाँ पर नहीं आते हैं। तो हमारे प्लेटफॉर्म की यही खूबसूरती है और बहुत जल्दी हम पता है अपनी वही क्लासें जो है डिजिटल बोर्ड में भी आपके साथ करने वाले हैं और वही क्लासें आप लोग यूट्यूब में भी देखेंगे, जो लोग यूट्यूब में रहेंगे। और तो Unacademy के प्लेटफॉर्म में कल आप आइए, इसी मॉक को आप इसी टाइप के क्वेश्चन जो है कल रात में नौ बजे करेंगे, परेशान मत होइए। इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, सरकारी ऑप्शंस नहीं है, ध्यान से पढ़ो। भीमबेटका जो है एक केव पेंटिंग का साक्ष्य मिलता है, आप सभी लोग जानते हैं कहां पर, ये मध्य प्रदेश में रायसेन डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ठीक है। These painting are made of red and white paint on the wall of most caves. यदि आपसे कहा जाए यह चित्र अधिकांश गुफाओं की दीवारों पे लाल और सफेद रंग से बने हैं। दी ओल्डेस्ट ऑफ, यदि आपसे कहा जाए these cave painting are about लगभग टेन थाउजेंड ईयर एगो, ये क्या दस सालों से ज्यादा अधिक वर्ष की पुरानी पेंटिंग है, ठीक है। इट्स यदि आपसे कहा जाए depicts scene like singing, dancing, hunting and common activity of people living here. यहाँ पे जो चित्र बने हुए हैं वह लोगों के गायन, नृत्य, शिकार और अन्य चित्रों की गतिविधियों को दर्शाते हैं। तो ये सारे स्टेटमेंट जो है सही है। भीमबेटका जो है आपको पता है ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। स्टोन काल में सबसे पहले यदि कहीं से केव पेंटिंग का साक्ष्य मिलता है तो भीमबेटका से मिलता है, जो कि मध्य प्रदेश के रायसेन डिस्ट्रिक्ट में है। इसको डिस्कवर उन्नीस सौ बावन के आसपास जो है वावलंकर साहब ने जो है इसको डिस्कवर किया था, वावलंकर उनका नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो हज़ार सत्ताईस में जो है मतलब दो हज़ार सत्ताईस में फुटबॉल जो है एशिया कप का आयोजन जो है कौन सा देश होस्ट करेगा? फुटबॉल को लेकर के एशियाई कप, तो राइट आंसर देना। फुटबॉल का एशिया कप जो है, एशिया कप जैसे होता है, और फुटबॉल का एशिया कप जो है दो हज़ार सत्ताईस में कौन होस्ट करेगा? राइट आंसर देना। ऋषभ बाबू, एक्चुअली में जो न्यू पैटर्न में अभी जो मेंस एग्जाम होना है उसमें जो बड़े क्वेश्चंस भी आएंगे। ऋषभ बाबू यार आज मैंने सिर्फ पता है आपको स्पेशल क्लास नहीं की, आप देखो कितनी नाराज हो रहे हो, जबकि मैं उसी क्लास को दस बजे कर रहा हूं। नाराजगी तो देखो कि सर ने यहां पर क्यों किया, हमें वहीं पर कराया करो। अरे भाई Unacademy का प्लेटफॉर्म मैं निश्चित तौर पे कहता हूं बहुत ही लाजवाब है, तो वहीं पर हम क्लास करेंगे, कल की क्लास हमारी वहीं पर होगी।
ठीक है, तो बहुत ही प्यारा सवाल है, राइट आंसर दीजिए। तो सऊदी अरब इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा इसका right answer? Saudi Arab. Saudi Arab आपको पता है सऊदी अरब जो है एक भारत मतलब एशिया महाद्वीप का एक महत्वपूर्ण जो है प्रायद्वीपीय जो है एक खंड पे बना हुआ देश है। ठीक है, सऊदी जो पेनिनसुला है ये वर्ल्ड का, एशिया का सबसे बड़ा पेनिनसुला कहा जाता है, प्रायद्वीप जो है कहा जाता है। जो सऊदी अरब है उसमें आपने देखा होगा इस तरीके सऊदी पेनिनसुला जो है यहाँ पर यमन कंट्री पड़ता है, यहाँ पर ओमान पड़ता है, यहाँ पर यूएई पड़ता है, यहाँ पर बहरीन और कतर पड़ता है, यहाँ पर कुवैत पड़ता है। यहाँ पर पूरा का पूरा सऊदी अरब है। यहाँ पर जो वाटर बॉडी है वो रेड सी का पानी है, रेड सी, यहाँ पर जो है रेड सी है। और सऊदी अरब के इस तरफ जो है यहाँ पर वाटर बॉडी जो है आपको पता है जो यनम सी है, और यहाँ पर ओमान सी है, और यहाँ पर जो है गल्फ ऑफ पर्सिया फारस की खाड़ी जो है स्थित है। Next question, actual name of यदि आपसे कहा जाए मुमताज महल, मुमताज महल जिसकी याद में शाहजहां ने ताजमहल बनाया था, उनका ओरिजिनल नाम जो है क्या था? राइट आंसर दें। और नूर जहां का ओरिजिनल नाम क्या था जिसके लिए जहांगीर जो है काफी जो है फना हो जाते हैं? राइट आंसर देना, दोनों के नाम बताओ। जैसे जोधाबाई का ओरिजिनल नाम आपसे पूछा जाता है हरखाबाई, ठीक है। उसी प्रकार मुमताज महल का जो ओरिजिनल नाम है तो अर्जुबंद, ठीक है, अर्जुमंद बानो बेगम, ठीक है। और यदि आपसे कहा जाए कि नूर जहां का ओरिजिनल नाम क्या है तो नूर जहां का ओरिजिनल नाम मेहरुन्निसा, ठीक है। तो ये नाम आपसे पूछे जाते हैं। यही जो है यदि आपसे कहा जाए पहला सवाल अर्जुमंद बानो बेगम जो है ये मुमताज महल का नाम है। शाहजहां ने इनसे चौदह बच्चों को जन्म दिया था, ठीक है। चौदह बच्चों के जन्म के बाद जो है प्रसव पीड़ा से ही इनका निधन होता है। तो ये भी आपको याद रखना, कई बार सवाल आते हैं, ठीक है। जोधाबाई का ओरिजिनल नाम क्या था तो आपको पता ही है, हरखाबाई। अगला सवाल फोर्टीन्थ जो है निवानो पीस प्राइज जो है दिया गया है। Niwano peace prize, Niwano, Niwano peace prize जो है जापान की संस्थाओं के द्वारा जो है दिया जाता है। टोक्यो स्थित एक संस्था है निवानो, तो ये जापान बेस्ड जो है ये अवार्ड है। यदि आपसे कहा जाए इस बार का निवानो जो है चालीसवां निवानो शांति पुरस्कार, ठीक है, किसे दिया गया? राइट आंसर देना, इंपॉर्टेंट है। एक भारतीय पर्सनालिटी है जिनको निवानो शांति पुरस्कार जो है दिया गया है। ओ माय गॉड, चौदह बच्चे ऐसे आश्चर्य प्रकट करते हैं, ओ माय गॉड, नहीं बता पा रहे हैं आप लोग राइट आंसर। देखो यहां पर राजगोपाल पीवी को दिया गया है निवानो प्राइज जो है। निवानो ये जापानी लैंग्वेज में है और ये जापान बेस्ड जो है एक अवार्ड है जो कि शांति के क्षेत्र में अभूतपूर्व कार्य के लिए जो है प्रशंसनीय कार्यों के लिए दिया जाता है। राजकुमार राजगोपाल पीवी को जो है इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। Where among following is the, यदि आपसे कहा जाए सिंथम टॉप पास, यदि आपसे कहा जाए सिंथम टॉप पास जो है कहां पर लोकेटेड है, Sinthome top pass, right answer देना, इंपॉर्टेंट है सवाल और ये करंट में चर्चाओं में रहा सिंथम टॉप पास, तो राइट आंसर दें। आज दस बजे वाली क्लास जो है प्लस में नहीं थी, कल आपकी दस बजे वाली क्लास प्लस में होगी।
हाँ हाँ राजन बाबू राइट आंसर दें। सिंथन टॉप जो दर्रा है ये कहां पर पड़ता है? नीरज बाबू पढ़ाई पे फोकस करें, ठीक है। इस प्रकार के अनाप शनाप कमेंटों पे कम ध्यान दिया करो। यहां पर आओ, सिंथन टॉप पास जो है ये कहां पर पड़ता है? तो आप लोग देखो इसका आंसर नहीं दे पा रहे हो, जम्मू कश्मीर में पड़ता है। आप लोग देखो आज तक जम्मू कश्मीर में आपने सुना है ये सिंथम टॉप पास जो है कहां पर पड़ता है? जैसे ये जम्मू कश्मीर है इतना हिस्सा, यहां पर बनिहाल पास पड़ता है, यहां पर जोजिला पास पड़ता है, यहां पर पीर पंचाल पास पड़ता है, यहां पर बुर्जिल पास पड़ता है। तो एक अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट है, अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट, और अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट को जो है किश्तवाड़ से जोड़ने का, ठीक है, यदि आपसे कहा किश्तवाड़ से जोड़ने का जो दर्रा है किश्तवाड़, तो ये किश्तवाड़ से जोड़ता है वो है आपका यहाँ पर सिंथम टॉप पास, जो अभी हाल ही में रिसेंटली न्यूज में है, छोटा सा दर्रा है, तो ये आपकी परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कल होगी क्लास भाई एग्जाम पास से। तो अल नजाह जो है ये ज्वाइंट मिलिट्री, यदि आपसे कहा जाए एक्सरसाइज है अल नजाह, संयुक्त सैन्य अभ्यास निम्न में से किस देश के बीच जो है आयोजित हुआ है? अल नजाह, राइट आंसर देना। अल नजाह एक्सरसाइज जो है भारत और इनमें से किस देश के बीच जो है आयोजित हुई है? अल नजाह। राजन बाबू राइट आंसर दें। सेशन को शेयर आप लोग कर देते ताकि वो भाई जो नौ बजे वाली क्लास में ढूंढते और परेशान हो रहे थे उनको क्लास मिल जाती। तो अल नजाह जो है, हाँ बिल्कुल नहीं बताया था इसलिए तो मैंने बताया, तो इंडिया और ओमान के बीच जो है एक्सरसाइज होती है, इंडिया और ओमान के बीच, याद रखना यहाँ पर इंडिया और ओमान के बीच। और इंडिया और सऊदी अरब के बीच जो एक्सरसाइज होती है तो आप बोलना अल हिंदी, अल हिंदी एक्सरसाइज जो है यदि आपसे कहा जाए तो यहां पर पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, नोबेल प्राइज इन फिजिक्स, ठीक है, to enhance understanding of black hole. Black hole आप लोग जानते हैं, ब्लैक होल की हमारी समझ को बढ़ाने के लिए किस वैज्ञानिकों को जो है फिजिक्स का नोबेल प्राइज 2020 में दिया गया था? तो ये 2020 की डेट इंपॉर्टेंट नहीं है। ब्लैक होल की घटना पर जो है किस व्यक्ति को जो है नोबेल प्राइज दिया गया अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाने के लिए, ये सवाल ये महत्वपूर्ण हो जाता है, ना कि 2020 और 21 महत्वपूर्ण है। आपको मैंने रोज गेंजल और पेनरोज के बारे में बताया था, पेनरोज गेंजल के बारे में और हाइट के बारे में बताया था। तो ये गेंजल जो है, पेनरोज गेंजल 2020 में इनको जो है ब्लैक होल की घटना के लिए नोबेल प्राइज दिया गया। ये सवाल आपकी परीक्षा में पूछा गया है। अभी हाल ही में एक यूपी के एग्जाम हुआ था, वहां पर यह सवाल जो है पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, if you want to see घड़ियाल, यदि भविष्य में आप पता है घड़ियाल देखना चाहते हैं तो आप बताइए आपको नेचुरल हैबिटेट में उसके जाना हो कि उसके प्राकृतिक आवास में जाना हो, तो आप कौन सी जगह घूमना जो है सबसे अधिक सही होगा? यदि आप बहू को लेकर के घड़ियाल देखने जा रहे हैं तो कौन सी जगह जाना उचित होगा? राइट आंसर दें।
यार प्लस का टाइम फिक्स है सुबह आठ और रात दस। देखो मेरी बात, तुम लोग आज आज में कितना परेशान हो रहे हो, एट ए एम और टेन पी एम ये प्लस का टाइम फिक्स है। प्लस की क्लास सैटरडे और संडे को नहीं होती है, किसी कारण से प्लस की क्लास जो है सैटरडे संडे को बनी नहीं थी, इसीलिए ठीक है। कल जो थी वो हमने कैंसिल कर दी थी और टेन पी एम पर ये क्लास होती है, सैटरडे संडे को ऑफ होता है दस बजे वाली क्लास। डेली नाइन पी एम पर जो है आपकी स्पेशल क्लास होती है Unacademy में, जो कि मॉक होता है। आज ये स्पेशल क्लास नहीं हुई, मैंने इसको इसी क्लास को जो है टेन पी एम पर शिफ्ट कर दिया। मैंने कहा संडे है, थोड़ा सा चिल करते हुए, तो इसमें इतना ज्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, समझ रहे हो ना मेरी बात? वरना ये टाइम फिक्स है मेरी क्लास का यार, ऐसा नहीं आप कह सकते। मेरी क्लास बिल्कुल अपने समय पर होती है, सुबह आठ रात दस, ठीक है, दो क्लासों का समय होता है। बाकी यदि कुछ एक्स्ट्रा क्लास या कोर्स आते हैं वो अलग टाइम पर आते हैं, क्योंकि उसी समय पर नहीं ले सकते। और नाइन पी एम और टेन पी एम, ठीक है, ये आपको पता है नाइन पी एम पर डेली स्पेशल क्लास होती है और टेन पी एम पर प्लस होता है। सैटरडे संडे को टेन पी एम पर यूट्यूब कर देता हूं। तो आप बोलना ये चंबल नदी के जो है जाना पड़ेगा, यहाँ पर नेचुरल हैबिटेट जो है देखने को मिलता है। अच्छा, तीनों प्रकार के यदि आपसे कहा जाए घड़ियाल कहाँ पर पाए जाते हैं, साल्ट वाटर क्रोकोडाइल जो है और घड़ियाल और मगरमच्छ क्रोकोडाइल कहाँ पर पाए जाते हैं, तो आप बोलना सारे के सारे उड़ीसा में पाए जाते हैं, लेकिन चंबल में ओनली घड़ियाल पाया जाता है। थॉमस रो जो है वह आज रिसीव ऑडियंस बाय जहांगीर। जब जहांगीर के द्वारा दर्शकों में थॉमस रो का स्वागत किया गया था, कहां पर किया गया था? एक अंग्रेज यात्री है जो राजा जेम्स के आ, मतलब कि उस पे आता है और जहांगीर के लिए एक सोने की बग्घी और एक तलवार लेकर के आता है। तो कौन से दरबार में पहुंचा था? जहांगीर के किस दरबार में राजा जेम्स जो है, किंग जेम्स का जो है अग्रदूत दूत जो है पहुंचा था? किंग जेम्स ने जो है थॉमस रो को भेजा हुआ था। सोलह सौ बारह की बात है, तो आप बोलना अजमेर, अजमेर, ठीक है, अजमेर के दरबार में जो है पहुंचा था। इसके पहले कैप्टन हॉकिंस आ चुका था जो पहला अंग्रेज था। क्वेश्चन है इसलिए मैं नहीं पूछूंगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, ध्यान से पढ़ना। बोंगो सागर एक नेवल एक्सरसाइज है, क्या ये इंडिया और बांग्लादेश के बीच हुई है? इट इज ट्रू और नॉट, ठीक है। पैसेंजर नेवल यदि आपसे कहा पासिज नेवल एक्सरसाइज जो इंडिया और वियतनाम के बीच हुई है, इंडिया और वियतनाम के बीच जो है, यदि आपसे कहा जाए पासिज अभी हुई है। मालाबार यदि आपसे कहा जाए naval exercise India, USA, Japan और ऑस्ट्रेलिया के बीच में होती है। काकाडू नेवल एक्सरसाइज क्या इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुई है? तो आप लोग बताइए क्या ये मैच सही है या पहला किसी और से मिलता है, दूसरा किसी और से मिलता है? इस प्रकार के सवाल भी आपके सीजीएल मेंस में जो है पूछे जाएंगे।
इस पैटर्न पे भी क्वेश्चन डाले गए हैं, तो राइट आंसर दीजिए। तो ये चारों जो है करेक्टली मैच है। पहली बात तो इसमें जानो, बांगो सागर जो है ये इंडिया और बांग्लादेश के बीच होने वाला युद्धाभ्यास है। इसके अलावा इंडिया और बांग्लादेश के बीच संप्रीत नाम के युद्धाभ्यास को भी देखा जाता है। इंडिया और वियतनाम के बीच पासे, पासेज जो है नेवल एक्सरसाइज देखने को मिली। इसके अलावा जो है वेंतीना नाम की एक्सरसाइज जो है, वियंतीना, ये सॉरी यहां पर इंडिया और यदि आपसे कहा जाए वियतनाम मैरीटाइम एक्सरसाइज जो है ये भी एक हुई है। इंडिया वीमैक्स, वियंतीना नहीं वीमैक्स, वीमैक्स भी हुई है मैरीटाइम इंडिया वियतनाम जो Vietnam India maritime exercise. Malabar exercise जो है क्वाड कंट्रियों के बीच होती है। क्वाड कंट्री कौन कौन से हैं? तो इंडिया, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया, ये क्वाड नेशंस के नेम से जो है जाने जाते हैं। काकाडू नेवल एक्सरसाइज जो है कहां पर हुई है? तो आप बोलना इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो है काकाडू हुई है। इसके अलावा पिच ब्लैक भी याद रखना, पिच ब्लैक ये भी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुई है। इसके अलावा एक नाम और याद रखना, ऑस्ट्रीडेक्स। तो ऑस्ट्रीडेक्स एक्सरसाइज जो है किसके बीच हुई है? तो ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच जो है ऑस्ट्रीडेक्स नाम की जो है एक्सरसाइज जो है अभी हाल ही में आयोजित की गई है। तो पिच ब्लैक, ऑस्ट्रीडेक्स और काकाडू ये नाम भी याद रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। फोर्थ जो है ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज जो है 2023 में दस्तलिक हो रही है। देखो 2023 में फरवरी के महीने पर, जनवरी के महीने पर यह तय हुआ था, पिथौरागढ़ में हो रही है दस्तलिक। दस्तलिक एक्सरसाइज जो है भारत और किस देश के बीच में हो रही है? दस्तलिक, राइट आंसर दें। वेरी गुड ऋषभ बाबू, सीधा साधा मैच हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। ये करंट का सवाल है, फोर्टीन्थ एडिशन, फोर्थ एडिशन सवाल है, फोर्थ एडिशन कहां पर हो रहा है? तो ये सवाल भी पूछा जाएगा, पिथौरागढ़ में हो रहा है। और ये किसके साथ होता है, ये इंपॉर्टेंट है। तो दस्तलिक, तो आप बोलना ये भारत और उज्बेकिस्तान के बीच जो है एक्सरसाइज होती है। भारत और पाकिस्तान के बीच कोई एक्सरसाइज नहीं होती, ना जर्मनी के साथ। भारत और चाइना के बीच एक युद्धाभ्यास होता है, उसका नाम क्या है? Hand in hand. Hand in hand जो युद्धाभ्यास है वो काफी समय से बंद है और ये भारत और चाइना की सेना के बीच जो है ये युद्धाभ्यास जो है देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल यहां पर, क्वार हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है या हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो है अभी समाचार पत्रों में देखा गया। क्वार जो जल विद्युत परियोजना है किस, यदि आपसे कहा जाए नदी पर बनी हुई है, क्वार, क्वार यदि आपसे कहा जाए Kwar hydro power project, right answer देना।
वेरी गुड छोटे भाइयों, राइट आंसर कर रहे हो, चेनाब रिवर पे। अच्छा, यदि आपसे मैं कहूं सलाल परियोजना कहां पर बनी है? सलाल, बगलिहार और दुलहस्ती, तो इसी पे बनी हुई है, सलाल, बगलिहार, दुलहस्ती। और यदि आपसे मैं कहूं उरी और तुलबुल, उरी प्रोजेक्ट और तुलबुल परियोजना, तो आप बोलना ये दोनों प्रोजेक्ट जो है झेलम नदी पे है। रावी नदी पर जो परियोजना है उसका नाम क्या है, जल्दी बताओ। भाखड़ा नांगल, तो आप बोलना सतलज नदी पर। भाखड़ा नांगल जो प्रोजेक्ट है किस नदी पर है? सतलज नदी पर है। और रावी नदी पर तो थीन परियोजना जो है रावी नदी पर है, थीन, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चेनाब नदी पर ही अभी हाल ही में जो है सबसे टालेस्ट रिवर ब्रिज जो है बनाया गया है, टालेस्ट रिवर ब्रिज। ये सवाल आते हैं, ध्यान देना जो मैंने लिखे हैं। टालेस्ट रिवर ब्रिज जो है कहां पर बनाया गया है? चेनाब नदी पर ही बनाया गया है। Next question, consider the following statement regarding Dada Saheb Phalke award. Dada Saheb Phalke award जो है छोटे भाइयों, इसके बारे में कुछ स्टेटमेंट है, ठीक है। आप लोगों को पता होगा कि फिल्म जगत में जो है अभूतपूर्व योगदान के लिए इस पुरस्कार से व्यक्तियों को नवाजा जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत, पहला स्टेटमेंट कहता है कि यह 1972 में शुरू की गई थी। The award given under the agency ministry of information and broadcasting के द्वारा प्रदान किया जाता है। तो क्या पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, क्या दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट है, क्या दोनों सही हैं या दोनों के दोनों गलत हैं? तो सही आंसर का चुनाव करें, इनमें से उत्तर कौन सा सही होगा, ठीक है। क्या दादा साहब फाल्के अवार्ड अठारह उन्नीस सौ बहत्तर से शुरू किया गया था और सबसे पहली बार जो है दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है देविका रानी को दिया गया था? इट इज ट्रू, दिया गया था, बिल्कुल सही, 1969 में दिया गया था। और दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है 1969 से जो है शुरू किया गया है। तो पहला स्टेटमेंट गलत, तो पहला स्टेटमेंट जहां जहां है वहां पर हमने गलत कर दिया। दूसरा स्टेटमेंट यह बिल्कुल सही है कि मिनिस्ट्री ऑफ जो हमारी इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्ट मिनिस्ट्री है इस अवार्ड को प्रदान करती है। अब सवाल यहां पर है कि लास्ट जो है दादा साहब फाल्के अवार्ड जो है अभी हाल ही में किसे दिया गया है? दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है रजनीकांत के बाद जो है किसे दिया गया है? राइट आंसर दी। लास्ट दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है अभी हाल ही में 2022 में किसे दिया गया? तो आप बोलना एक फिल्म जगत की महत्वपूर्ण योगदान देने वाली एक कलाकार रही है आशा पारेख, आशा पारेख को दिया गया है। याद रखना, भूलना नहीं, इंपॉर्टेंट है आशा पारेख का नाम। नेक्स्ट, अभी हाल ही में चाइना ने जो है किस देश को जो है 700 मिलियन डॉलर की फंडिंग दी है? वाह वाह, किस देश को चीन ने, चीन से 700 मिलियन डॉलर का फंड प्राप्त हुआ है? तो आप लोग राइट आंसर दीजिए, भारत, भूटान, पाकिस्तान और नेपाल। किसे जो है 700 मिलियन डॉलर का फंड जो है दिया गया है अभी?
अब मैं सरकारी ऑप्शन नहीं आता कि ए और बी दोनों सही हैं, मैं अब थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा के बनाने लगा हूं। तुम लोग हीरो बन रहे थे ना, कह रहे हमें तो ये वाले सवाल बहुत आसानी से हो जाते हैं, तो अब आसानी से करके दिखाओ छोटे भाई। हाँ, ब्यूटीफुल आंटी नहीं यार, अपने समय में हर व्यक्ति जो है अपने समय का स्वर्णिम काल में जी रहा होता है। कल को आप भी बूढ़े हो जाओगे, आपको भी कोई अंकल बोलेगा, आप भी उस अवस्था से निकलोगे। तो आपको याद रखना कि ये पाकिस्तान को जो है फंडिंग दिया, भाई भारत को क्यों देगा? अरे यार ये पता है, इसका पता है चेला है, चेला, ठीक है, इसका ये चेला है, चौबीस घंटे जी बाबूजी जी बाबूजी करता रहता है, तो इसी को देगा, ठीक है। लेकिन इसको समझना नहीं चाहिए चाइना को कि चमचे जो होते हैं ना वो हमेशा जो है सामान को खाली करते हैं। चमचे का काम क्या होता है, ये यदि मैं मोटी भाषा में कहूं, ये शुद्ध भाषा में कहूं तो ये चमचा है, किसका? चाइना का। और चमचे के बारे में ये कहा जाता है कि जिस भी चीज में चमचा लग जाता है उसको वो खाली कर देता है, चाहे वो आदमी का कोई करीबी चमचा हो, किसी मित्र के रूप में यदि आप चमचा बन रहे हैं तो चमचा का काम ही होता है बर्तन में रखे हुए दाल जो भी है सब्जी है उसको खाली करना, ठीक है। तो ये चमचे का काम ही होता है, तो वही काम जो है चाइना का ये चमचा है, पाकिस्तान कर रहा है। नेक्स्ट करण बाबू, अगला सवाल यहां पर, स्टार्टअप इंडिया स्कीम जो है कब लॉन्च की गई थी? आपको पता है छोटे भाइयों, अभी हाल ही में स्टार्टअप वीक मनाया गया, तो आपने फटाफट आंसर दिया करंट में। स्टार्टअप वीक जो है ग्यारह तारीख से लेकर के सोलह जनवरी तक मनाया गया। स्टार्टअप डे जो है मनाया गया सोलह जनवरी को स्टार्टअप डे मनाया गया। अब सवाल यहां पर है कि स्टार्टअप इंडिया को लेकर के जो है स्टार्टअप डे तो ये मनाया गया, अब बताइए स्टार्टअप डे जो है ये सेलिब्रेट किया गया। स्टार्टअप इंडिया स्कीम जो है कब लॉन्च की गई थी? प्रधानमंत्री मोदी जी ने किस तारीख को लॉन्च की थी? राजन बाबू गलत देने के लिए भी आपको वेरी गुड मिलता है। निधि जी आंसर दीजिए, छुटकी बहन, स्वाति बहन, वेरी गुड वेरी गुड। तो अप्रैल आपको रखना पांच अप्रैल 2016 को जो है। अच्छा, जब आप लोगों के कमेंट में आंसर लिख रहे हो, यूट्यूब में एक चीज दिखती है कि कौन सही लिख रहा है, पहले तो वरना लोग Unacademy के पोल में आप लोग पता है चालाकी करते हो कई बार, तो आप बिल्कुल सही आंसर कर रहे हो पांच अप्रैल 2016। वहां पर जो टॉप आते हैं यहां पर भी फटाफट आंसर उनके नजर आने चाहिए, Unacademy की स्पेशल क्लास के ही समान। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, doctor APJ Abdul Kalam life time achievement award जो है ये किसे दिया गया है? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो है किसे दिया गया है? राइट आंसर दें। वेरी गुड छोटे भाइयों, नहीं सुमन, आप भी दिख रहे हैं, सुमन सिंह, राइट आंसर दें। इस क्वेश्चन का बहुत ही प्यारा सवाल है, doctor APJ Abdul Kalam life time achievement पुरस्कार जो है ये किसे दिया गया है? महत्वपूर्ण सवाल। अरे साहब परेशान मत होइए, हम आपके लिए कल 9 बजे Unacademy में ही क्लास लेकर के आएंगे, स्पेशल क्लास। बिल्कुल बेचैन मत होइए, क्योंकि यहां पर यदि आप लोग 100 लोग देख रहे हैं तो वहां पर देखने वालों की संख्या होती है 1000। डोंट वरी, कल से आपकी मैं कंटिन्यू क्लासें रखूंगा। वेरी गुड। तो आप बोलना टी के रंगराजन का नाम, टी के रंगराजन का नाम जो है याद रखना, doctor APJ Abdul Kalam life time achievement पुरस्कार से जो है इनको नवाजा गया है। टी के रंगराजन का नाम जो है याद रखिएगा लाइफ टाइम के लिए। अगला, according to article 82 of the constitution, the allocation of seats in Lok Sabha to the state in on the basis of census. किस जनगणना के आधार पर, ठीक है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 82 के अनुसार लोकसभा में राज्यों के सीटों का आवंटन किस जनगणना के आधार पर हुआ? कौन सी जनगणना के आधार पर सीटों का जो है बंटवारा किया गया? राइट आंसर दीजिएगा। आज हमारी सुबह भी एक ही क्लास हुई थी, संडे था ना, नहीं तो दो होती थी। भारत के संविधान के अनुच्छेद यदि आपसे कहा जाए लोकसभा में राज्यों को सीटों के आवंटन का यदि आपसे कहा जाए सीटें जो बांटी जाती कौन सी जनगणना के आधार पर बांटी जाती है? बिल्कुल सही, 71 की जनगणना। और 71 की जनगणना के आधार पर ही राष्ट्रपति के चुनाव में भी भूमिका जो है निभाई जाती है। प्रेसिडेंट इलेक्शन में जो वोटर्स का जो वैल्यू निकाला जाता है 1971 की जनगणना के आधार पर ही निकाला जाता है। और अभी भी जो लोकसभा में सीटें जो है बांटी गई, जैसे उत्तर प्रदेश में आपकी 80 सीटें, किसी राज्य में 48 सीटें, किसी में 42, किसी में 40, ठीक है, किसी में 38, किसी में 16, किसी में 17, तो उन सारी सीटों का बंटवारा जो है 1971 की जनगणना पर ही हुआ है। अगला सवाल, पब्लिक सर्विस कमीशन जो है UPSC, union public service commission, आप लोग बताइए इसके करंट चेयरपर्सन जो है कौन है, उनका नाम बताएं। मैंने कल आपको चेयरपर्सन बताए थे, जैसे आपको मैंने बताया था कि यूपीएससी चेयरपर्सन कौन है, SSC के कौन है, ये सारे ऐसे पूछे थे। National commission for backward class के कौन है। आज Unacademy में संडे था छोटे भाई, तो आज ये क्लास मैंने यहाँ पर कर दी, आज स्पेशल क्लास नहीं हुई है। एक दिन में तुम लोग इतना बेचैन हो गए, सेशन को लाइक नहीं कर रहे हो तुम लोग, इतने भावुक भाई हो रहे हैं, इतने भावुक भाई हो रहे हैं, क्या ही पूछना है भाई।
बहुत ही प्यारा सवाल है, तो आप मनोज सोनी का नाम जो है याद रखिएगा, Manoj Soni. Next, Commonwealth game जो है, जो कि होते हैं 1930 से लगातार हो रहे हैं, कॉमनवेल्थ कंट्री जो है उनके बीच होते हैं। आप बताइए 2026 में कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन जो है कहां पर होगा? ऋषभ बाबू कल आपकी वहां पर भी क्लास होगी, परेशान मत हो, ठीक है, यूट्यूब से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सर संडे को छुट्टी रखा करो, इसीलिए तो छुट्टी रख दी, वरना पता है आधे लोग बेचैन हो जाते हैं कि सर इतनी संडे को भी क्लास, फिर पता है संडे से सैटरडे और फिर संडे आ जाता है, फिर आप लोग कई बार एग्जॉस्ट हो जाते हो कि यार यार लगातार डेली क्लास है, डेली क्लास है। तो मैंने आज एक क्लास कम कर दी, एक क्लास कम कर दी और आज सुबह की क्लास भी कम कर दी। तो भाई लोग इतने बेचैन हो गए कि पूरे दिन में 100 मैसेज और 100 कॉल आ चुके मुझे कि भैया आज क्लास क्यों नहीं हुई, आज क्लास क्यों नहीं हुई। अरे मैंने कहा चलो संडे है, आदत पड़ गई है ना तुम लोगों की। तो बहुत ही सिंपल सवाल है, कॉमनवेल्थ गेम्स जो है कहाँ पर होंगे 2026 में? तो ये वेन्यू प्लेस याद रखना कि ऑस्ट्रेलिया में होंगे। इसके पहले आपको बता दें इंग्लैंड में हुए हैं। Next, first digital digital citizen of the, यदि आपसे कहा जाए भूटान, भूटान के पहले डिजिटल सिटीजन जो है कौन हुए, जिनके बारे में संपूर्ण जानकारी जो है डिजिटली जो है उपलब्ध करा दी गई है, उनके डिजिटल जो है सारी चीजें जो है डॉक्यूमेंट से लेकर के सारी चीजें जो है डिजिटली कर दी गई हैं। तो भूटान जो हमारा पड़ोसी मुल्क है, जिसकी राजधानी थिम्पू है, जिसकी करेंसी निगुल्ट्रम है, जिसकी संसद का नाम सोगड़ू है, ठीक है, जहां का राष्ट्रीय खेल आर्चरी है, आप बताइए उस भूटान के पहले सिटीजन जो है, फर्स्ट डिजिटल सिटीजन जो है किसे बनाया गया है? हम्म, यस पूजा, कुछ ज्यादा ही भावुक हो रहे हैं। और जब पढ़ाता हूं तो फिर संडे को क्लास में गायब नजर आते हैं। इस बार मैंने संडे की क्लास मिस कर दी, बनाई नहीं, तो देख रहे हो सब। प्रिंस जो है जिग्मे नामग्याल वांगचुक, ठीक है, नामग्याल वांगचुक का नाम जो है याद रखना है। प्रिंस जिग्मे नामग्याल वांगचुक का नाम याद रखना है, जो कि पहला डिजिटल नागरिक जो है इनको बनाया गया। यही वहां के राजा भी हैं और यही वहां के जो है हेड ऑफ स्टेट के रूप में से भी जाने जाते हैं, जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं। अगला सवाल, बारिसु कन्नड़, ठीक है, दिन दिमावा फेस्टिवल जो है किस राज्य की संस्कृत में जो है बारिसु कन्नड़ दिम दिवावा महोत्सव को जो है मनाया गया है? उस राज्य में जो है अभी हाल ही में जो है फरवरी के महीने पर किस राज्य ने बारसू कन्नड़ दिम दिवावा नाम के एक फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया है, महोत्सव को मनाया है, अपने राज्य की कला और अपने राज्य की संस्कृति को दिखाने के लिए, ठीक है, बारिशु कन्नड़ दिम दिवावा नाम का फेस्टिवल मनाया जाता है। राइट आंसर दें।
सर ये एक बीघे का नाम किसका है? अरे भाई राजा का नाम है। कह रहा किसका नाम है? जिग्मे शेखर, ठीक है। तो आप बोलना कर्नाटक में। अरे भाई साहब जब कन्नड़ शब्द लगा है तो आप लोग पकड़ नहीं पा रहे हो, कन्नड़ शब्द लगा है, ठीक है। बारिशु कन्नड़ा, ठीक है, दिम दिबावा नाम का फेस्टिवल जो है यहीं पर हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, Who was the awarded entrepreneur of the year का अवार्ड जो है 2022 में किसे दिया गया है? 2022 में इंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर का अवार्ड जो है किसे दिया गया है? कौन एक इनमें से व्यक्ति है जिसे इंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर का अवार्ड से नवाजा गया? राइट आंसर दें। आप सभी लोगों को पता है कि Unacademy के प्लेटफॉर्म में मैं आपकी जीएस की तैयारी को आसान बनाता हूं। मेरा नाम Jitendra Kumar है, या आप मुझे जीत जीएस के नाम से भी जान सकते हैं। Unacademy प्लस में संपूर्ण जीएस के कोर्सों को मैं कंप्लीट करता हूं, तो आप मेरे साथ जुड़ करके जीएस के हर एक पार्ट को कवर कर सकते हैं, like history, geography, polity, economy, science, current व स्टैटिक gk. आपको मैं फुल कोर्स डिटेल्स में प्रोवाइड करता हूं, तो आप मेरे सेशंस को देखना ना भूलें। और आप सभी को पता है कि Unacademy में इस समय मैक्स डिस्काउंट चल रहा है, और इस मैक्स डिस्काउंट का लाभ लेने के लिए SSC हो या यूपीएससी, आईआईटी हो या नीट, कैट हो या मैट, ठीक है, हर एक कैटेगरी में आप जी टेन Unacademy के ऑफिशियल डिस्काउंट कोड को अप्लाई करके 20% डिस्काउंट का लाभ जो है हासिल करें। प्लस 6 मंथ की एक्स्ट्रा वैलिडिटी का जो Unacademy में इस समय ऑफर चल रहा है, तो 6 मंथ की एक्स्ट्रा वैलिडिटी का भी लाभ प्राप्त करें। तो ध्यान रखें, Unacademy ज्वाइन करें, जी टेन कोड अप्लाई करते हुए आपको बिल्कुल निसंकोच रहना है। सज्जन जिंदल का नाम याद रखना है, जिनको इंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर का अवार्ड जो है नवाजा गया है। अगला सवाल, फर्स्ट एग्री चैटबॉट, ठीक है, अमा यदि आपसे कहा जाए क्रूशल, ठीक है, पहला एग्री चैटबॉट जो है अमा क्रुसाई जो है लॉन्च किया गया है, किसने लॉन्च किया है? राइट आंसर दें। एक चैटबॉट है, किसने लॉन्च किया है? चैटबॉट का मतलब जैसे एग्रीकल्चर से संबंधित कोई इंफॉर्मेशन है, आप एक मैसेज करेंगे, वहां से अपने आप चैटबॉट से आंसर आने लगता है। अमा क्रुसाई, अमा क्रुसाई जो है, हमा अमा क्रुसाई नाम का जो है चैटबॉट लॉन्च किया गया है। राजन भावुक नहीं होना है। ग्रेट ग्रेट, मेरे प्रेजेंट में Unacademy प्लस में जो है एक आपका कोर्स चल रहा है सुबह सुबह करंट अफेयर का, जो कि फटाफट रिवीजन कोर्स है, और वहीं पर 10 पीएम पर आर्ट एंड कल्चर का, कला और संस्कृत का, और ये काफी बढ़िया कोर्स है। और छोटे भाइयों, आने वाले समय में जो आपकी तारीख आ रही है, कब से, ए, शायद 2 तारीख होगी ना, दो मार्च से आपके दो नए कोर्स आ रहे हैं, एक सुबह और एक शाम, ठीक है। बाकी मेरी जो क्लास की टाइमिंग है सुबह शाम ही होगी। एट ए एम सुबह मैं क्लास लेता हूं, ये फिक्स क्लास है, संडे सैटरडे मंडे ट्यूसडे हर दिन होती है और टेन पी एम पर मेरी क्लास होती है। और अभी जो एक क्लास चल रही है वो टेन ए एम पर चल रही है, वो दूसरी क्लास है, तो ये आपको ध्यान देना है। बहुत ही प्यारा सवाल है। उड़ीसा स्टेट में जो है इस चैटबॉट को जो है अभी हाल ही में एग्री आमा क्रुसाई नाम का चैटबॉट जो है लॉन्च किया गया है। सुलह एक कुल, ठीक है, एक यूनिवर्सल पीस एंड फर्टिलिटी के लिए जो है यह एक प्रकार की नीति थी। सुलह ए कुल की नीति जो है, सुलह एक कुल की नीति जो है किस, ये किसकी अवधारणा थी? अकबर की अवधारणा थी। अब आप बताइए इनमें क्या क्या अवधारणाओं में जो रिजल्ट क्या क्या था, राइट आंसर देना। मोनिका पढ़ाई पे, पढ़ाई पे ध्यान दो। और बहुत सारे इस क्लास में ऐसे भी लोग हैं जो पता है होते तो भाई हैं, लेकिन वो लड़की के नाम की आईडी बनाते हैं और एक दूसरे का कमेंट लिखेंगे और तुम्हारा क्या चल रहा है, ठीक है, किसी भाई को लिख दिया कि पवन बाबू तुम्हारा कैसा क्या चल रहा है, तो वो पता है पवन बाबू उसी के कमेंट में खोए रहते हैं, ठीक है। तो आप लोग यूट्यूब की दुनिया में थोड़ा सा इन सब बातों से परिचय हो लें कि बहुत सारा ऐसा नहीं है कि जो लड़की है आपका नाम ले रही है तो आप अत्यंत भावुक हुए, लड़की किसी का नाम नहीं लेती है, ठीक है। जो लड़की होगी वो लड़का लड़की के नाम से अपनी आईडी में नेम चेंज करके आता है और आपको बोल देता है कि एटम कहाँ पर फटोगे यार, कैसा है, तो उसको लगता है कि यार ये एटम नाम से इतना इंप्रेस हो गई, ठीक है, तो अपना मैसेज करना शुरू कर दिया, उसी पे पता खो गया कि उसका मैसेज अब नहीं आ रहा, फिर वो दस मिनट के गैप दे करके एक बार फिर एटम कब फटोगे, ठीक है। तो आप लोग भाई इन चीज, सभी चीजों में पता है अपने एनर्जी और अपने आप को मतलब कि डाइवर्ट ना करें, जो क्लास चल रही है कंटेंट चल रहा है उस पर ध्यान दें, ठीक है, किसी और कंटेंट में ना जाएं। इस प्रकार का धोखा आप सबके साथ हो रहा है। बहुत से भाई कह रहे हैं कि ऐसे तो हम भी हैं, जैसे मेरी कुछ क्लासें होती है, मैं देखता हूं कि उसमें जो है रात में बारह बजे भी दो लोग आपस में बात कर रहे होते हैं, तो एक तो कोई लड़की की आईडी बना करके आ जाता है, हाय कैसे हो, कोई मुझे सुन रहा है, तो उसके पीछे दो तीन और कमेंट कर रहे होंगे, हाँ मैं सुन रहा हूँ, बताओ ना कैसी हो। हाँ तो एटम बाबू, एटम बाबू कह रहे हैं कि मैं तो सर फटने वाला हूं ही नहीं, मैं ऐसा बम हूं। तो देखो ये पॉलिटिकल जो है यदि आपसे कहा जाए उदारता को दिखाता है, ठीक है, रिलीजियस टॉलरेंस को दिखाता है, सहिष्णुता को दिखाता है, लिबरल कल्चर और एटीट्यूड को दिखाता है, एल्टीट्यूड को दिखाता है। तो ये ऑल ऑफ एबव जो है सुलह कुल की नीति में अकबर ने सारी अच्छाइयों को जो है रख लिया था। अगला सवाल यहाँ पर, क्योंकि कई बार मैंने आप लोगों के जो दीदी बन के आई हुई भैया हैं हमारे, छुपे हुए भैया बने हुए दीदी, ठीक है, तो वो लोग कई बार अपने कमेंट को लिखते समय अपनी जो भाषा है उसमें पता है मेल जो है शब्दों का यूज कर देते हैं। तो मैं कई बार पढ़ता हूं, मैंने कहा अरे ये तो लड़का नहीं, ये तो लड़की है, ये तो लड़की के नाम से लड़का छुपा हुआ है।
ठीक है, who won the national geographical picture of the year? Right answer दें, national geographical picture of the year का अवार्ड जो है किसने जीता है? एक ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, यूएस में रहते हैं, अचानक से एक दिन कैमरा उठाते हैं और फोटो खींचते हैं, तभी इनके ऊपर बाज आ रहा होता है, एक बाज सामने से आ रहा होता है, इतनी खूबसूरत पिक्चर बन जाती है कि इनको जो है नेशनल ज्योग्राफी, ठीक है, नेशनल ज्योग्राफी के द्वारा पिक्चर ऑफ द ईयर का अवार्ड जो है इनको दिया जाता है। तो बिल्कुल सही सुमन, तो आप बिल्कुल सही कार्तिक सुब्रमण्यम का नाम याद रखेंगे, एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं और इन्होंने इस फोटो को खींचा है नेशनल ज्योग्राफिकल, ज्योग्राफी के, के द्वारा जो है पिक्चर ऑफ द ईयर का अवार्ड जो है इन्हें दिया गया है। Next question, who receive the world mother language award from prime minister Sheikh Hasina? ठीक है, यदि आपसे कहा जाए प्रधानमंत्री शेख हसीना जो कि बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं, विश्व मातृभाषा पुरस्कार जो है ये किसे इन्होंने प्रदान किया है? मतलब कि शेख हसीना जो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं उन्होंने विश्व मातृभाषा पुरस्कार जो है प्रदान किया, किसे प्रदान किया है? आपको पता है हर साल 21 फरवरी को जो है वर्ल्ड मदर लैंग्वेज डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, वर्ल्ड मदर लैंग्वेज डे के रूप में जो है सेलिब्रेट किया जाता है, मातृभाषा दिवस जो है सेलिब्रेट किया जाता है। राइट आंसर दी, वेरी गुड छोटे भाइयों, नो लड़ाई नो डिबेट, ओनली पढ़ाई ओनली सिलेक्शन, वेरी गुड। तो आप बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। डॉक्टर महेश कुमार मिश्रा जी को जो है मदर लैंग्वेज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और हर साल 21 फरवरी को जो है वर्ल्ड मदर लैंग्वेज दिवस के रूप में जो है सेलिब्रेट किया जाता है। नो लड़ाई नो डिबेट, ओनली पढ़ाई और जल्दी नौकरी पाई, तभी हमारी बहू आई। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी नाइन्थ यदि आपसे कहा जाए जीएसटी काउंसिल मीटिंग जो है, राइट आंसर दें, उनचासवीं जो है जीएसटी परिषद की बैठक का आयोजन जो है किया गया। राइट आंसर दें, कहां पर किया गया? हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन, जो वर्ल्ड की टाइम्स मैगजीन के द्वारा जो सॉरी फोर्ब्स मैगजीन की जो हंड्रेड पावरफुल वुमेन में छत्तीसवां स्थान जो है बनाई है, बत्तीसवां या छत्तीसवां, थर्टी सिक्स है। राइट आंसर दें। फोर्टी नाइन्थ जीएसटी काउंसिल की मीटिंग जो है छोटे भाइयों कहां पर हुई है? हाँ हाँ पूजा बहन, ठीक है, बोले बहनें भी आंसर देती है, सिर्फ भाई आंसर नहीं देते हैं। तो चंडीगढ़ गलत आंसर। अब बताओ, तो आप बिल्कुल सही आंसर अब पकड़ लिए दिल्ली। वो फोर्टी नाइन्थ नहीं थी, वो पहले हुई थी चंडीगढ़ में, पहले होनी थी जम्मू में, वो फोर्टी सेवेंथ थी, और ये अभी हाल ही में फोर्टी नाइन जो है कहां पर हुई। अब सवाल है छोटे भाइयों, जीएसटी म्यूजियम जो है कहां पर बनाया गया है? जीएसटी म्यूजियम जल्दी बताओ, जीएसटी म्यूजियम जो है भारत में कहां पर बनाया गया? तो आप बोलना गोवा में। और गोवा में आप लोग कहोगे गोवा में तो अल्कोहल है, तो वो अल्कोहल भी यहीं पर है।
Next, which Indian actor was named the national ambassador of child right by UNICEF? ठीक है, यूनिसेफ के द्वारा किस भारतीय अभिनेता को यदि आपसे कहा जाए राष्ट्रीय राजदूत नामित किया गया है, यदि आपसे कहा जाए यूनिसेफ के द्वारा किस एक भारतीय एक्टर को जो है अभी हाल ही में अपना एम्बेसडर नियुक्त किया गया है यूनिसेफ के द्वारा, जैसे यूनिसेफ ने सचिन तेंदुलकर को भी, तो अभी हाल ही में किस एक्टर को चुना है? जैसे आपने देखा है कि पेटा ने पर्सन ऑफ द ईयर जो है किस एक्ट्रेस को चुना है, तो सोनाक्षी सिन्हा, इंपॉर्टेंट सवाल है। तो यहां पर आप लोग बताइए कौन से एक्टर को जो है यूनिसेफ ने, यूनिसेफ जो है ये 1946 में बनी जो है यूएन की एक एजेंसी है जो कि चिल्ड्रंस के लिए जो है खास करके बाल अधिकारों के लिए बात करती है, उनकी रक्षा पे प्रश्न खड़ा करती है। इसका हेडक्वार्टर, यूनिसेफ का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में पड़ता है, जहां पर यूएन का हेडक्वार्टर है, इंपॉर्टेंट है। और यूनिसेफ की चीफ जो है कौन है, तो आप बोलना कैथरीन, कैथरीन रसेल का नाम जो है ये भी आपको याद रखना है। कैथरीन रसेल नई अपॉइंटमेंट हुई है जो कि यूनिसेफ के चीफ बनाई गई है। अब सवाल सिंपल सा है लेकिन महत्वपूर्ण है, तो किसे? आयुष्मान खुराना, इनको भूल मत जाना क्योंकि इनका नाम है आयुष्मान खुराना और इनको जो है यूनिसेफ का जो है ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। पेटा का पर्सन ऑफ द ईयर जो है किसे बनाया गया है? सोनाक्षी सिन्हा जी को बनाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अभी हाल ही में यदि आपसे कहा जाए भारत से फ्रोजन जो सी फूड्स होते हैं, जो सी फूड्स होते हैं फ्रॉम इंडिया, ठीक है, कहां पर भेजे गए हैं, यदि आपसे कहा एक्सपोर्ट किए गए हैं, आपको ये आंसर देना है। भारत से फ्रोजन सी फूड के आयात पर अपना स्थायी प्रतिबंध हटा लिया गया है। पहले वहां पर सी फूड पे उन्होंने अपने यहां प्रतिबंध लगाए हुए थे, उसको हटा लिया है, जिससे निर्यात में वृद्धि का मार्ग बढ़ चुका है और भारत और पश्चिमी एशियाई देश के साथ द्विपक्षीय संबंधों में कहीं ना कहीं नए सुधार को देखने का यहां पर हम लोग एक करंट में अभी समाचार पत्रों में देखें, नए सुधार के रूप में देखें। तो आप बताइए नया सुधार जो है किसके साथ हुआ है, तो आप बोलना भारत और कतर के बीच पहले सी फूड पे जो है यहां पर वो उन्होंने प्रतिबंध लगा दिया था कि हम भारत से सी फूड नहीं लेंगे क्योंकि भारत का जो सी फूड है वो गुणवत्तापूर्ण नहीं है, न्यूट्रिशन युक्त नहीं है। और अब कतर ने अपनी गलती को यहां पर कहा कि अरे नहीं, दोहा जहां पर फीफा हुआ है कि हम अब भारत के सी फूड को लेंगे। अगला सवाल यहां पर आप लोग जानते होंगे मुगल बादशाहों के बारे में। ये मुगल बादशाह है जब खत्म होती है, खत्म हुए तो इनकी कब्रें बनवाई गई, मकबरे बनवाए गए जिसको आप लोग बोलते हैं। आप बताइए कौन कौन से शहरों में इन मुगल बादशाहों की कब्रें हैं, राइट आंसर दीजिएगा। देखिए बाबर का मकबरा कहां पर है? बाबर जब मरा था तो उसको आगरा में दफनाया गया, लेकिन उसके मकबरे को लेने के समय कहां पर पहुंचाया गया, तो आप लोग राइट आंसर करिएगा। अकबर, तो वैसे बाबर के बाद आपको बताना है हुमायूं का मकबरा कहाँ है, तो देखो बाबर के बाद आता है हुमायूं, तो बाबर का मकबरा आपको पहले बताना है।
फिर आपको हुमायूं का बताना है, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में पड़ता है। फिर हुमायूं के बाद अकबर, उसका बेटा है, अकबर का मकबरा कहाँ पर पड़ता है? सिकंदरा में पड़ता है। फिर अकबर के बाद जहांगीर, जहांगीर का मकबरा जो है कहाँ पर पड़ता है? तो लाहौर में पड़ता है। फिर इसके बाद आता है शाहजहां, शाहजहां का मकबरा जो है कहाँ पर पड़ता है? तो आगरा में पड़ता है। शाहजहां के बाद जो है आता है औरंगजेब, औरंगजेब का मकबरा जो है औरंगाबाद में पड़ता है। तो आप लोग बताइए यहाँ पर, ये देखो ये वाला आप लोग जो पकड़ लोगे तो यही आंसर तो सही हो जाएगा कि करेक्ट ए मैच कर रहा है, इसका सिकंदरा मैच कर रहा है, जहांगीर का लाहौर है, ये शाहजहां का आगरा है ताजमहल में। तो ये करेक्टली मैच कर रहे हैं सारे के सारे आंसर। तो ये सारे जो भी हैं, जैसे आप इसके अलावा पूछा जाए कि शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ है, जो हुमायूं के बीच में आया था, शेरशाह सूरी का मकबरा सहसाराम बिहार में है, ठीक है। तो ये सारे मकबरे भी जी जो है ग्रेट मुगल्स के आपको याद रखने पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल ट्वेल्व जो है आइस हॉकी जो है नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन जो है कहां पर किया गया है? राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप का बारहवां संस्करण का आयोजन जो है कहां पर किया गया है? राइट आंसर दें। वेरी गुड पवन बाबू, वेरी गुड प्रशांत। बताइए राष्ट्रीय आइस हॉकी मतलब बर्फ में जो है ट्वेल्व एडिशन जो है अभी हाल ही में आयोजित किया गया है, जहां बर्फ पे हॉकी खेली जाती है। राइट आंसर दें। वेरी गुड छोटे भाइयों, अफरीदा बहन, Swati very good, Rishabh, Prashant, Divya, Mohammad Javed, Sonam, Monika, R Vishal, Prashant Babu, Tanya Chaki, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो सभी लोगों ने यहां पर राइट आंसर किए हैं कि यह इसका राइट आंसर जो है लद्दाख होगा। अब भाई साहब कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो लोग यहां पर भी महाराष्ट्र में कौन सी बर्फ जमा दोगे भाई, ठीक है, और ये बताओ असम में कौन सी बर्फ जमती है, तमिलनाडु में कौन सी बर्फ जमती है। अरे सीधे सीधे आंसर को ही देख करके ही टिक मार देते। कुछ लोग तो पता है अभी तमिलनाडु में भी बर्फ जमा देंगे, उनका बस चले ना तो वो पता है अपने घर के में भी रोज बर्फ जमा दे। इतने भी ठंडे मत बनो भाई कि कहीं पर भी तुम्हें ठंड लगने लगे। अरे कल की क्लास में एक मैंने क्वेश्चन पूछा था ना कि फ्रोजन जो है लेक कहां पर पाई गई है। नहीं, फ्रोजन लेक में एक वो अभी हाल ही में रेस हुई है, मैराथन हुई है फ्रोजन लेक पे, तो लोग बोले कि फ्रोजन लेक में मैराथन हुई है कहां पर, दिल्ली मार दिए लोग आंसर। मतलब दिल्ली में भी बर्फ जमा देते हैं लोग। अरे जबकि वो मैंने आपको बताया था पोंगोंग शो लेक, उसका आंसर था लद्दाख में। Unacademy की जब मैं पोल कराता हूं तो वहां पर तो लोग पता कुछ भी पोल में दबा देते हैं, कमाल है छोटे भाइयों, ठीक है। अगला सवाल यहां पर, इबादत खाना जो फतेहपुर सीकरी में बनाया गया था और इस इबादत खाना में सभी धर्मों के अनुयायियों को बुला करके जो है क्या होता था, राइट आंसर देना, क्या था इबादत खाना?
हाँ, तमिलनाडु में भी स्नोफॉल करा देते हैं। फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना था, बताइए क्या था? एक्चुअली में आपको पता है इबादत खाना को बाद में बंद भी कर दिया जाता है। ये एक प्रकार का डिस्कशन हॉल था जहां पर अकबर जो है सभी धर्मों के स्कॉलर्स को, बुद्धिज्म के अलावा जैनिज्म, ठीक है, जैन धर्म के अनुयायी, ठीक है, हिंदू धर्म के अनुयायी और क्रिश्चियन धर्म के अनुयायी जो है यहाँ पर बैठ करके अपने अपने धर्मों की अच्छाइयों को जो है डिस्कस किया करते थे। बाद में सम्राट अकबर उन सभी अच्छाइयों को संकलित करके मजहर की घोषणा करता है और मजहर की घोषणा करने के बाद धीरे धीरे वो कलेक्शन ऑफ, यदि आपसे कहा जाए थिंकिंग, जो भी गुड थिंकिंग को कलेक्ट करके जो है एक धर्म बनाता है, उसका नाम क्या होता है? दीन ए इलाही धर्म। दीन ए इलाही धर्म। मजहर की घोषणा आपको पता चल गया ना, दीन ए इलाही भी समझ में आ गया ना, दीन ए इलाही, मजहर समझ में आया ना, मजहर। मजहर की घोषणा क्या होती थी कि जो भी धर्म की अच्छाइयां हैं वो अंतिम निर्णय जो है राजा लेता था कि भाई धार्मिक जो भी डिबेट होती है उसमें अंतिम निर्णय राजा का होगा। और दीन इलाही धर्म को फिर अकबर जो है लगाता है, यहाँ पर इंपोज करने की बात करता है। आपको पता है दीन इलाही सम्राट जो कि महान राजा अकबर का जो है एक धर्म था जिसमें सभी धर्मों के लोग जो है इसको स्वीकार सकते थे, ठीक है, जबरन जो है धर्मांतरण नहीं कराया जाता था। सिर्फ अठारह फॉलोअर जो है दीन इलाही के हुए थे, उसमें एकमात्र जो है यदि आपसे कहा जाए पहला हिंदू फॉलोअर जो है बीरबल बना था, याद रखना। टोडरमल जो है दीन इलाही धर्म का जो अकबर के नवरत्न थे उसमें से टोडरमल भी एक नवरत्न था, वह दीन इलाही धर्म के फॉलोअर के रूप में नहीं स्वीकारा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह नहीं बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाई ट्वेंटी जो है अभी हाल ही में जो है यूथ ट्वेंटी इंसेप्शन मीटिंग जो है 2023, पहली यूथ ट्वेंटी स्थापना बैठक जो है 2023 में किस शहर में शुरू हुई है? यूथ ट्वेंटी को लेकर के स्थापना बैठक 2023 में किस शहर में शुरू हुई है? Very good, very good, Guwahati, Assam में। और ये जो है छोटे भाइयों जी ट्वेंटी ग्रुप ने कराई है वाई ट्वेंटी की मीटिंग। ऐसे बी ट्वेंटी कहां पर हुई है, वाई ट्वेंटी कहां पर हुई है, थिंक ट्वेंटी कहां पर हुई है, ठीक है। आर्किटेक्ट को लेकर के यदि आपसे कहा जाए, सॉरी, आर्किटेक्ट ट्वेंटी जो है मीटिंग कहां पर हुई है। अभी हाल ही में कल्चर मिनिस्टर कॉन्फ्रेंस जो है कहां पर हुई है, कल्चर ट्वेंटी को लेकर खजुराहो में हुई है। बी ट्वेंटी अहमदाबाद, ये भोपाल आपकी हुई है, आर्किटेक्ट को लेकर चंडीगढ़ और कल्चर को लेकर खजुराहो में हुई है। एटीन जो है वर्ल्ड सिक्योरिटी कांग्रेस का आयोजन जो है कहां पर हुआ है? सिक्योरिटी कांग्रेस। अब आप लोग कहोगे सर आपने तो अलग अलग बताई है, वर्ल्ड सॉरी आपने इसके पहले इंडियन साइंस कांग्रेस बताया, हमने वो भी आंसर बताया, ठीक है। फिर आपने यहाँ पर नेशनल जो है चाइल्ड साइंस कांग्रेस भी बताया, हमने उसका भी आंसर बताया। फिर आपने जो है इंटरनेशनल जो है, यदि आपसे कहा नेशनल रोड कांग्रेस बताया, वो भी हमने आंसर बताया कि रोड कांग्रेस लखनऊ में हुई है। लाइब्रेरी कांग्रेस आपने बताया कि नेशनल लाइब्रेरी को लेकर के लाइब्रेरी कांग्रेस का आयोजन कहां पर हुआ, तो वो भी हमने बताया कन्नूर में हुआ। अब आपने एक नया क्वेश्चन और पूछ दिया, सिक्योरिटी कांग्रेस कहां पर हुई है, तो ये रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा इस कांग्रेस का आयोजन जो है जयपुर में किया गया है, ठीक है। इंडियन साइंस कांग्रेस कहां पर हुई, तो नागपुर में हुई, विज्ञान सम्मेलन जो है। और यदि आपसे कहा जाए नेशनल चाइल्ड साइंस कांग्रेस जो है कहां पर हुई, तो आप बोलना अहमदाबाद में हुई, ये भी सही है। रोड को लेकर के कांग्रेस जो है का आयोजन कहां पर हुआ, तो लखनऊ में हुआ, ये भी सही है, ठीक है। यदि आपसे कहा लाइब्रेरी कांग्रेस जो है कहां पर हुई, कन्नूर में हुई, ये भी सही है। यदि आपसे कहता कि यहां पर आयुर्वेदा कांग्रेस जो है कहां पर हुई, आयुर्वेदा कांग्रेस जो है कहां पर हुई, तो आप बोलेंगे आयुर्वेदा को लेकर के सम्मेलन जो है ये कहां पर हुआ, कांग्रेस का आयोजन, तो आप बोलना ये गोवा में हुआ। तो ये इंपॉर्टेंट है, कुछ भारत में कांग्रेस हुई है। कांग्रेस का मतलब कुछ अलग नहीं होता, कांग्रेस पार्टी नहीं होता, कांग्रेस का मतलब होता है अमेरिकन वर्ड है ये कांग्रेस, ठीक है, जिसका मतलब होता है लोगों का समूह है। तो अभी हाल ही में सुरक्षा को लेकर के कांग्रेस जो है यहाँ पर हुई है। अब आप कहोगे भैया वर्ल्ड मसाला कांग्रेस कहाँ पर होनी है, मसाले को लेकर के, स्पाइस स्पीसीज को लेकर, स्पाइस को लेकर के कांग्रेस का आयोजन, तो आप बोला मुंबई में हो रही है फरवरी में। भूल गए तुम लोग, कैसे भूल जाओगे यार, तुम्हारे बड़े भाई ने तुमको इतना दिल लगा के पढ़ाया था। कांग्रेस का मतलब होता है लोगों का समूह, कांग्रेस का मतलब कोई पार्टी नहीं होता। अगला सवाल, दीन इलाही धर्म जो मैंने बताया था अकबर का धर्म था, जिसको लेकर के अकबर ने सभी धर्मों के लोगों को इबादत खाने में बुला बुला करके जो है इस धर्म को जो है स्वीकारा था। अब राइट आंसर दीजिए कि दीन इलाही धर्म जो है ये कब जो है लॉन्च किया गया था, दीन इलाही धर्म की शुरुआत जो है घोषणा कब की गई थी? पूजा जी बताइए, बताइए, हमने तो पढ़ाया है। एम साहब कैसे हैं? आर विशाल, स्वाति बहन, सभी लोग पता है इस session को डेली ज्वाइन करेंगे, मतलब कि मेरी क्लास 9 पीएम पर स्पेशल क्लास के रूप में, तो कल 9 पीएम पर क्लास होगी, कल यूट्यूब में क्लास आपकी 11 बजे होगी, तो आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। वेरी गुड, याद आ गया? बयासी नहीं है छोटे भाइयों, बयासी एक अठहत्तर है। वेरी गुड। ये पता है यहां पर क्या करता है, वो जो इबादत खाना बयासी में बंद करता है, अठहत्तर में जो है दीन इलाही को शुरू करता है।
यो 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 याया शो जो है फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट जो है डिक्लेयर की गई, ये कहां पर पड़ती है? याया शो, शो का मतलब क्या होता है? लेक होता है। बताइए कहां पर है याया शो जो है ये केंद्र शासित प्रदेश में जैव विविधता स्थल जो है स्थापित किया गया, बताया गया कि भाई एक बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट है, कहां पर पड़ती है? अरे नहीं करण बाबू, मैं इस बात को बिल्कुल नहीं कह रहा कि कांग्रेस गायब हो चुकी है उसको पार्टी न समझा जाए। मैं ये कह रहा हूं कांग्रेस शब्द का मतलब होता है लोगों का समूह, इसको कृपया करके ठीक है इस प्रकार से ना प्रदर्शित करें। तो याया शो जो है ये कहां पर पड़ती है? तो आप बोलना लद्दाख में पड़ती है। आपको पता है भविष्य में हमारी बहू को लेकर के जब आप लद्दाख जाएंगे ना तो यहाँ पर एक नाइट स्काई सेंचुरी भी बनाई गई है। आप रात में पता है बहू के साथ एक सेंचुरी में जाएंगे और वहां पर आपको तारे दिखाई देंगे, ठीक है, नाइट स्काई सेंचुरी। अगला सवाल, इनमें से किस शासक ने जो है यदि आपसे कहा तीर्थ यात्रा पे लगने वाले कर को समाप्त कर दिया था, स्लेवरी सिस्टम को खत्म किया था, तीर्थ यात्रा पे लगने वाले कर को समाप्त किया था, जजिया नामक जो है एक कर था उसको भी समाप्त किया था, सती सिस्टम को एबोलिश किया था। तो पिलग्रिम्स टैक्स, स्लेवरी यदि आपसे कहा जाए सिस्टम, स्लेवरी सिस्टम, सती प्रथा जैसी एक कुरीति थी ये बाद में करता है सती प्रथा, सती सिस्टम लिखना चाहिए, कोई बात नहीं, प्रथा, सती प्रथा, जजिया नामक जो है नॉन मुस्लिमों से लिए जाने वाला टैक्स, जजिया टैक्स, ठीक है, पिलग्रिम्स टैक्स, इन सबको समाप्त करता है। वो व्यक्ति कौन होता है? तो आप बोलना महान राजा अकबर, ऐसे नहीं होता। ये हिंदुओं पे लगने वाला जो जजिया टैक्स था, सती सिस्टम था, स्लेवरी सिस्टम था, पिलग्रिम्स पे जो तीर्थ यात्रा पे जाने वाले तीर्थयात्री थे उन पे लगने वाले टैक्स को जो है खत्म करता है। तो आई होप कि ये सेशन आप सबको पसंद आया होगा। सेशन पसंद आया हो तो सेशन को लाइक जरूर करिएगा, सेशन को शेयर जरूर करिएगा। मेरा नाम आप सभी लोग जानते हैं, Jitendra Kumar है, मैं आपके जीएस का एजुकेटर हूं। आप मुझे Unacademy में जी टेन के नाम से भी सर्च कर सकते हैं, मुझे ये सर्च करने का नाम है। और दूसरी बात, Unacademy में इस समय चल रहा है बेहतरीन डिस्काउंट, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट प्लस सिक्स मंथ की स्ट्रॉबेरी। यदि आप वन ईयर और टू ईयर का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो याद रखें G ten discount code apply करके Unacademy के साथ जुड़ें, मेरे साथ जुड़ें और जीएस की तैयारी और जीएस के डर को अपने जीतू भैया के साथ जुड़ करके खत्म करें। आप सभी लोग जानते हैं कि मैं आपको Unacademy के सारे बेहतरीन, यदि आपसे कहा जाए जो भी बैच आते हैं उनमें जीएस पढ़ाता हुआ नजर आता हूं। और आप में से लगभग जो है निन्यानवे परसेंट स्टूडेंट जो है जीएस के पार्ट में मुझ पे भरोसा करते हैं और मैं आपको लाजवाब पढ़ाने की हमेशा हर क्लास में कोशिश करता हूं, हर क्लास में कुछ नए चीज़ों को ऐड करके बेहतरीन ढंग से एक्सप्लेन करता हूं। तो आप मेरे साथ जीएस के पार्ट को जरूर कवर करें। आप कहीं पर भी पढ़ रहे हैं, पढ़ते रहें, लेकिन जब भी मेरी क्लासें हैं जैसे सुबह आठ बजे और रात दस बजे, इन सेशंस को देखना ना भूलें। जिन लोगों ने Unacademy प्लस नहीं ज्वाइन किया तो क्या कर रहे हो भाइयों, आपने जीएस जीतू भैया से नहीं पढ़ा तो कहीं ना कहीं आपकी तैयारी में थोड़ा सा कमी रह रही है। तो आप सभी लोग जो लोग Unacademy प्लस के स्टूडेंट नहीं हैं वो नाइन पी एम पर हमारी स्पेशल क्लास जो फ्री स्पेशल क्लास होती है उसको देखना ना भूलें, जो मैं डेली आपको प्रोवाइड करता हूं। जो लोग Unacademy ज्वाइन करने वाले हैं, SSC हो या यूपीएससी, बैंक हो या रेलवे, आईआईटी हो या नीट, कैट हो या मैट, जो भी आपके गवर्नमेंट एग्जाम है, ऑल कैटेगरी Unacademy में उपस्थित हैं। आप वहां पर जाकर के रेफरल कोड जब सब्सक्रिप्शन लें तो जी टेन फिल करें और हर जगह आप इक्विवेलेंट डिस्काउंट पाएं। यह Unacademy के ऑफिशियल डिस्काउंट कोड को मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much. Unacademy के जो भी आइकॉनिक लर्नर्स होंगे उनको Unacademy हार्ड कॉपी नोट्स देता है। तो आप जो लोग यहाँ पर Unacademy का सब्सक्रिप्शन लें और थोड़ा सा ज़्यादा पे कर लेंगे, थोड़ा सा ही अंतर रहता है, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं रहता, तो उनको Unacademy के हार्ड कॉपी नोट्स जो हैं, जो कि पूरी किताबें हैं, history, geography, polity, economy, science की, इसके अलावा आपकी मैथ के वॉल्यूम वन, वॉल्यूम टू, टीयर टू के लिए, वह इसके अलावा इंग्लिश के सारा का सारा कंटेंट आपके घर भेजा जाता है। तो Unacademy का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लें और उसमें भी आपको जी टेन कोड जो है अप्लाई करना है। तो थैंक यू सो मच। अपना ख्याल रखें, खुश रहें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें, संडे एंजॉय करें। मिलते हैं सुबह आठ बजे अपने बेहतरीन सेशन में Unacademy प्लस पे। Thank you.